नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कीर्ति अरोड़ा और आप देख रहे हैं TV9 Punjab, Haryana, Himachal और जम्मू कश्मीर। भारत सरकार ने आज ऐतिहासिक कदम उठाते हुए 34 साल बाद उन्नीस सौ नवासी नब्बे के कश्मीरी हिंदू नरसंहार मामलों को फिर से खोलने का फैसला किया है। दोबारा खुलने वाला पहला मामला जस्टिस नीलकंठ गंजू का मामला है, जिनकी उन्नीस सौ नवासी में यासीन मलिक के जेकेएलएफ आतंकवादियों ने हत्या कर दी थी। जस्टिस गंजू ने जेकेएलएफ आतंकी मकबूल बट को सजा सुनाई थी। ब्रिटेन में भारतीय राजनयिक रविंद्र मेहत्रे की हत्या के जवाब में भारत ने मकबूल बट को फांसी दी थी। कश्मीरी पंडितों के साथ नब्बे के दशक में कई ऐसे नरसंहार भी हुए हैं जिनका ना तो किताबों में जिक्र मिलता है ना इसकी कोई जानकारी है। चौंतीस साल बाद कश्मीरी पंडितों की उम्मीदें फिर से जागने लगी हैं, जिसमें केंद्र सरकार ने नीलकंठ गंजू का केस खोलकर न सिर्फ उनके परिवार के साथ बल्कि जम्मू कश्मीर के हजारों लाखों कश्मीरी पंडितों के दिलों में खुशी पैदा कर दी है, क्योंकि अब दूसरे पंडितों के केस भी खुल जाएंगे जिनकी हत्या नब्बे के दशक में हुई है। आज भी कई केस ऐसे हैं जो अदालत में हैं, लेकिन उनकी सुनवाई किसी न किसी कारण नहीं हो पा रही। नीलकंठ हत्याकांड मामला खुलने पर इसको लेकर पंडित समुदाय ने इसका स्वागत किया है और कहा है कि सरकार और कोर्ट से नीलकंठ गंजू के साथ साथ दूसरे परिवारों के केस खोलकर उनके साथ न्याय करने की उम्मीद है। इस बीच एसआईए ने नीलकंठ गंजू हत्याकांड की जांच के लिए जनता से मदद भी मांगी है। तीन दशक पहले सेवानिवृत्त न्यायाधीश नीलकंठ गंजू की हत्या के पीछे बड़ी आपराधिक साजिश का पता लगाने के लिए राज्य जांच एजेंसी ने एक विज्ञप्ति के माध्यम से सभी व्यक्तियों से तथ्यों से परिचित होने की अपील की है या इस हत्या के मामले की परिस्थितियों को सामने लाने और घटनाओं के किसी भी विवरण को साझा करने के लिए जिसका तत्काल मामले की जांच पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है, ऐसी जानकारी के लिए अपील की है। विज्ञप्ति में आगे कहा गया है कि ऐसे सभी व्यक्तियों की पहचान पूरी तरह से छिपाई जाएगी और संरक्षित रखी जाएगी और सभी उपयोगी और प्रासंगिक जानकारी को उचित रूप से पुरस्कृत भी किया जाएगा। इसके साथ साथ एसआईए ने एक नंबर इशू किया है। ये नंबर है double eight double nine double zero four nine seven six. इसके साथ साथ एक ईमेल आईडी भी जारी की गई है। सामाजिक व सियासी लोगों ने इस मामले को लेकर केंद्र सरकार का स्वागत किया है और स्थानीय लोगों और भाजपा के नेताओं ने कहा कि इस तरह की कई हत्याएं नब्बे के दशक के बाद भी हुई हैं और उससे पहले भी उन सब के केस खोलकर उनकी सुनवाई होनी चाहिए।
देखिए, गवर्नमेंट ने ये बहुत अच्छा डिसीजन लिया है कि 30 साल बाद जो नीलकंठ गंजू का केस खुला है, वो उस टाइम एक बहुत बड़े जज थे और उनके बहुत सारे ऐसे काम थे उस टाइम। फिर उनकी किस तरह डेथ हुई, किन्होंने उसकी किलिंग की है, अगर उसकी फैमिली को उस टाइम इंसाफ नहीं मिला तो मेरे ख्याल से गवर्नमेंट ने अच्छा डिसीजन लिया है कि आज की डेट में उन्होंने आवाम के साथ ये अपील की है कि उनके जो डेथ हुई है उस बारे में अगर उनके साथ कोई ताउन हो तो बहुत अच्छी बात है, उनकी फैमिली को भी इंसाफ मिलेगा। ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो जिनकी ऑफिस, जो यहाँ पे बहुत सारे ऑफिसर हैं जिनकी किलिंग हुई थी उस टाइम तीस साल पहले, और उनकी भी मैं चाहती हूँ कि गवर्नमेंट उनकी भी इन्वेस्टिगेशन करे।
देखो, पहले मैं वेलकम करता हूँ गवर्नमेंट का, उन्होंने अच्छा स्टेप उठाया क्योंकि ये जो केस उन्होंने नाइन्टी ये काफ़ी टाइम के बाद, काफ़ी सालों के बाद ये केस उठा। मैं वेलकम करता हूँ गवर्नमेंट का, हमारे मोदी जी को उन्होंने ये केस उठाया और गवर्नमेंट ने अच्छी अच्छी, अगर और कोई केस होगा इनके मतलब अगर पुलिस के किसी को पता है वो भी उठाए और इनको जिसने भी ये किया ये उनको मीस चौराहे में उनको फांसी दे दो। और यहाँ पे दहशतगर्द काफ़ी थे, आपको पता है नाइनटीन नाइन्टी में यहाँ पे कैसे हालात होते थे, छः बजे पाँच बजे बंद हो जाता था सारा और काफ़ी हालात ख़राब। अभी आहिस्ता आहिस्ता सारा ठीक होने लगा। तो ये केस के लिए मैं मैं गवर्नमेंट से अपील करता हूँ, अच्छा के अच्छा उन्होंने किया क्योंकि ये तो वैसे बेसिकली कांग्रेस को, कांग्रेस सत्तर साल से यहाँ पे हुकूमत, उन्होंने ये नहीं किया।
नब्बे के दशक में कई कत्ल हुए हैं और बहुत से केस अभी भी पेंडिंग पड़े हैं। स्थानीय लोगों और राजनीतिक दलों ने कहा है कि सभी के साथ न्याय होना चाहिए। लोगों ने कहा कि नीलकंठ गंजू की हत्यारों को भी उसी तरह सजा मिलनी चाहिए जिस तरह दूसरे अपराधियों को मिलती है। नीलकंठ गंजू का परिवार इस समय दिल्ली में है और न्याय की उम्मीद कर रहा है। आपको ये वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। नमस्कार।